फ्रेंस आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है फ्रेंस बजज ओटो वर्तमान में इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री करती है लेकिन हाल ही में कमपनी ने कहा था कि अब वह इस सेग्मेंट में पूरी क्षमता के साथ आने वाली है अब इसी के तहट कमपनी ने एक बड़ी कर दी है बजज ओटो ने इलेक्ट्रिक वाहनों के उत्पादन के लिए पूरे में एक नया प्लांट खोलने का निर्ने लिया है कमपनी इस फैक्ट्री को स्थापित करने के लिए 300 करोन रुपए का निवेश करने वाली है डॉट इस प्लांट को पूरे के पास अकुर्दी नाम के साथ पर स्थापित किया जाएगा बताते चले कि यह वहीं जगह है जहां पर कमपनी के चेतक स्कूटर का निर्मार किया जाता था इस स्कूटर ने बजाज को घर घर में पहुचा दिया था और अब फिर से उसी जगह पर इलेक्ट्रिक वाहनों के उत्पादन का प् पूरी नहीं हो पा रही थी इस कारण से कमपनी को बार-बार इसकी बुकिंग बंद करनी पड़ रही थी कमपनी की नई फैक्ट्री में इलेक्ट्रिक वाहनों का उत्पादन जून 2022 से शुरू किया जाएगा और यहां के वाहनों भारत में बेचने के साथ-साथ विदेशो में भी भेजा जाएगा इसकी क्षमता 500-00-EV प्रतिवर्ष रहने वाली है डॉट इस फैक्ट्री के शुरू होने से करीब 800 लोगों को रोजगार मिलने वाला है इस प्लांट में रोबोटिक वा आटोमेटिक मैनुफेक्ट्रिंग सिस्टम का उप्योग किया जाएगा जि ही इन्हें तयार करते हुए अधिक्तम दक्षता का ध्यान रखा गया है डॉट फ्रेंस अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल पर आटो मोबाईल की लेतिस्ट न्यूज उपत्तेस आपको मिलती रहेगी